एक तरफ जहां कोरोना वायरस महामारी के समय में झारखंड सरकार और पुलिस प्रशासन लोगों के साथ सहयोग करने में जुटी है, लोगों को जागरूक करने में जुटी है, यहां तक कि अपने पैसे देकर मास्क खरीदने को अनुरोध भी कर रही है। वहीं दूसरी तरफ जिले में राशन वितरण करने वाले सरकार की नाक काटने पर लगे हुए हैं। जिले में राशन उठाव करने वाले लाभुकों को दुकानदार द्वारा ठगी का शिकार बनाया जा रहा है। मामले के संबंध में बताया जाता है कि जन वितरण प्रणाली दुकानदार प्रति राशन कार्ड धारी ग्राहकों को चावल एक या दो किलो कम दे रहे हैं। कम राशन दिए जाने के विषय में डीलर से पूछे जाने पर बताया जाता है कि एफसीआई गोदाम से ही 50 किलो का बोरा आता है, जिसमें 5 किलो चावल व गेहूं कम आता है, तो हम क्या करें। ऐसे में हम लोग जैसे तैसे ग्राहकों को राशन देकर पूरा करते हैं। वहीं मापतौल विभाग की लापरवाही के कारण इन दिनों जन वितरण प्रणाली दुकानदार सरकारी मोहर लगे बटखरे से वजन ना करके या इलेक्ट्रॉनिक्स वेट मशीन से वजन ना करके पत्थरों के बाट से वजन कर ठगी का शिकार बना रहे हैं। डीलर अपने दुकान पर सही वजन दिखाकर राशन तौल देते हैं और घर पर राशन का वजन कम हो जाता है तथा किरासन तेल भी कम पहुंचता है। जनता जनार्दन का कहना है कि हम इसकी शिकायत करेंगे, लेकिन प्रखंड पथरगामा की स्थिति थोड़ी उलट है। पथरगामा के राशन दुकानदारों ने अपनी सूझबूझ की मिसाल कायम की है। बता दें कि जहां कुछ दुकानदार कोरोना जैसे संकट के स्थिति में अपना जेब भरने में लगे हैं, वहीं पथरगामा के सभी दुकानदारों ने राशन के सभी सामानों के दामों में गिरावट कर दी है, जिससे आम जनता के रोज़मर्रा के दिनचर्या के ज़रूरत के सभी सामान आसानी से ले सके। दुकानदार की ऐसी पहल के बाद उनकी काफ़ी सराहना भी हो रही है। दुकानदारों के साथ साथ पथरगामा पुलिस की भी भूमिका काफ़ी प्रशंसनीय है, क्योंकि पथरगामा में सब्जी के जो दाम आम दिनों की तरह होने से लोगों ने राहत की सांस ली है। यहाँ बाकी जगहों की तरह सब्जी के दाम में उछाल नहीं हुआ है। पथरगामा प्रशासन लगातार निगरानी बनाए हुए है। साथ ही साथ सभी दुकानदारों को हिदायत भी दिया जा रहा है कि कालाबाजारी करने वाले सीधे जाएंगे जेल। पथरगामा सब्जी मंडी में अभी फिलहाल जो सब्जियों का रेट है उसमें बैगन दस रुपये, टमाटर पंद्रह रुपये, बंधा गोभी दस रुपये प्रति पीस, आलू बीस रुपये की चौबीस रुपये किलो और प्याज चौबीस रुपये किलो। Express News की टीम की तरफ से पथरगामा सब्जी मंडी के सभी दुकानदारों को धन्यवाद कि ऐसी संकट की घड़ी में उन्होंने अपने समाज की फिक्र पहले की है, न कि अपने जेब भरने की। जिला प्रशासन से अनुरोध है कि कालाबाजारी करने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाए।
चार के जी काट लिया। तुम्हारा छः के जी।
Bureau report Amit Singh, Express News के लिए।
बोला नहीं कि क्यों काटा गया?
शुरू सभ्य का कटता है शुरू से।
सुबह से। मतलब जितना लिखा हुआ कभी नहीं मिला है।
नहीं।
तो थोड़ा काटता है।
किस लिए काटता है? कितना मिलता है आपको?
वहाँ कितना सत्ताईस किलो।
और अभी आपको दिया कितना गया?
अभी छब्बीस पच्चीस पच्चीस किलो।
अच्छा पच्चीस किलो।
किलो पहले काटता था ना अभी पाँच किलो काटता है।
हम्म। अभी पाँच किलो काट लिया।